गोंदिया और मध्य प्रदेश राज्य की सीमा पर वाघ नदी पर श्री विट्ठल रुक्मणी का मंदिर है और इस मंदिर द्वारा पिछले दो वर्षों से मां गंगा महाआरती का आयोजन किया जाता है और इस आरती के लिए बड़ी संख्या में भक्त यहां आते हैं। इस वर्ष इस महाआरती में लगभग 450 महिलाओं ने लगभग 5000 दीपों का दर्पण दिखाकर आरती की और यह महाआरती कार्तिक पूर्णिमा के उपलक्ष्य में संपन्न हुई। गोंदिया जिले के अंतिम छोर वाघ नदी में श्री विट्ठल रुक्मणी मंदिर ट्रस्ट द्वारा पिछले दो वर्षों से मां गंगा महाआरती का आयोजन किया जाता रहा है। इस महाआरती में भाग लेने के लिए हजारों की संख्या में महिलाएं और पुरुष यहां आते हैं। हर साल कार्तिक पूर्णिमा की पूर्व संध्या पर अविचित महाआरती का आयोजन किया जाता है। इस स्थान पर भगवान रामचंद्र की सुंदर मूर्ति के साक्षात दर्शन होते हैं। वहीं नदी तल में शिवजी की सुंदर एवं आकर्षक मूर्ति हर किसी का ध्यान आकर्षित करती है। इस महाआरती समारोह में महिलाओं ने 11 बत्तियों वाले दर्पण से आरती की। इस महाआरती में शामिल होने के लिए बड़ी संख्या में श्रद्धालु शामिल होते हैं और इस महाआरती समारोह में अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। यह महाआरती गोंदिया जिले का प्रमुख आकर्षण बन गई है। इस अवसर पर क्षेत्र में बड़ी संख्या में आतिशबाजी और सजावट व प्रकाश व्यवस्था नागरिकों के लिए आकर्षण का केंद्र रही।
यावर्षी आम्ही विठ्ठल रुक्मिणी ट्रस्टच्या माध्यमातून दुसऱ्यांदा हे गंगा आरती आयोजित केलेली आहे. याच्यापूर्वी गेल्या वर्षी आम्ही केलेली होती आणि सतत हे कार्यक्रम असे सुंदर राहू आणि करू असा प्रयत्न आमचा राहील. यावेळी आम्ही एक पाच हजार दियांची आरती होती. पाच हजार पूर्ण दिये होते. प्रत्येक आरतीमध्ये ग्यारा ग्यारा दिवे लावले लावलेले होते. क- किमान चारशे ते साडेचारशे आरती स सर्वांच्याकडे होती.
श्री विट्ठल रुक्मणी ट्रस्ट के माध्यम से इस पावन परिसर में हमने गंगा आरती पिछले वर्ष से शुरुआत की और इस वर्ष उसको और ज़्यादा प्रतिसाद मिला। सर्वधर्म समभाव सब लोगों को एक साथ जोड़कर माँ गंगा के प्रति समर्पित भाव से हमारे जिले की, हमारे राज्य की और हमारे देश की सुख समृद्धि और सबको इस दीपावली के नूतन वर्ष पर भगवान प्रभु श्री राम का महाकाल का आशीर्वाद मिले, इसी भावना के साथ ये कार्यक्रम आयोजित किया गया है। और निश्चित रूप से इस परिसर को विकास करने के लिए, इस परिसर को और विकसित करने के लिए जिस तरीके से प्रतिदिन श्री विट्ठल रुक्माई ट्रस्ट में लोग जुड़ रहे हैं, श्री केतन तुरकर इसके एक प्रमुख ट्रस्टी के रूप में है और हम विश्वास करते हैं कि हमारे कुशल नेतृत्व और माननीय खासदार प्रफुल्ल पटेल जी के माध्यम से और इस परिसर को सुंदर करके लोगों की भावनाओं को एकता के दृष्टिकोण से और सर्वधर्म समभाव की भावना से हम कार्यरत और कार्य करते रहेंगे।
गोंदिया से INBCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।